हेलो दोस्तों once again welcome back to my channel. और सबसे पहले आप सभी दोस्तों को मेरी तरफ से नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो नए साल में घूमते घूमते हम नर्सरी चले आए कुछ प्लांट खरीदने के लिए। तो ये जो नर्सरी है ये पलक नर्सरी है, हरबर्टपुर जाते हुए राइट हैंड पे समर फील्ड के सामने पड़ता है। और यहाँ पर winter के सुंदर सुंदर कलेक्शन आ रखा है, इतने अच्छे पौधे हैं यहाँ पर, मतलब एकदम हेल्दी और जिसमें कलियाँ भरी पड़ी हुई है और फूल भी खिले हुए हैं, जिससे हमें ख़रीदने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी कि किस कलर का ये पौधा है। और सबसे अच्छी बात है कि यहाँ पर 10 से 15 रुपए में हमें winter के प्लांट्स मिल रहे हैं, वो, वो भी एकदम हेल्दी। तो चलिए फटाफट हम इस वीडियो में उन पौधों के नाम जान लेते हैं। तो यहाँ पर नर्सरी भी काफ़ी बड़ी है और यहाँ पर ढेरों सारे प्लांट हैं, मतलब हम अपनी मन मर्जी के ढेरों कलरों को ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम winter की जो रानी है और फूलों से लदा रहने वाला जो फूल है वो है पिटूनिया। पिटूनिया winter का एक ऐसा फूल है जिसकी देखभाल तो हमें ज़ीरो परसेंट करनी पड़ती है। पानी की ज़रूरत होती है दिन में एक बार, और फुल सनलाइट में अगर हम इस पौधे को रखते हैं तो ये फूलों से लदा हुआ रहता है। पिटूनिया मात्र यहाँ पर पंद्रह रुपये में हमें एक पौधा मिल रहा है। और अगर आप बहुत सारे पौधे एक साथ परचेज़ करेंगे तो भाभी ने बोला है कि थोड़ी सी प्राइस आपको कम करके देंगे। सबसे अच्छी बात है कि इसमें हर एक पौधे में एक फूल ज़रूर खिला हुआ है, उससे हमें प्रॉब्लम नहीं होती है कि किस कलर का पौधा हम लेके जा रहे हैं। और सबसे अच्छी बात है कि यहाँ पर देखिए, मैं एक नज़ारा आपको दिखा देती हूँ, कितना बड़ा नर्सरी है। पीछे तक ये सारे winter के प्लांट लगे हुए हैं और जो बहुत ही हेल्दी है। अभी तो मेरा मन इनको देख के ऐसा लग रहा है कि सारे प्लांट मैं घर लेके जाऊँ, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं है। सभी का मन ऐसा ही होता है नर्सरी में आके जब हम फूल देखते हैं। तो देखिए पिटूनिया का कलर कितना खूबसूरत है। ऐसे ही इनमें ढेरों सारे कलर मिल जाते हैं हमें। इस पौधे को लगाने के लिए हमें पाँच से छः और सात इंच के पॉट का हम यूज़ कर सकते हैं। प्लास्टिक या सीमेंट के पॉट का आप यूज़ आराम से कर सकते हैं। यहाँ पर डबल कलर का भी पिटूनिया है, लेकिन डबल पैटर्न वाले पिटूनिया नहीं है। यहाँ जो कलर है सारे बहुत ही खूबसूरत है, तो आप लक नर्सरी से इन पौधों को परचेज़ कर सकते हैं। जब भी पौधों को हम खरीदते हैं एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि पौधे की पत्तियाँ पीली बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए और जो पौधे हम खरीद रहे हैं उनके ब्रांचेस बहुत ज़्यादा होना चाहिए, कलियों से भरा हुआ होना चाहिए। तो इन छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखते हुए आप इन पौधों को परचेज़ कर सकते हैं। नर्सरी जब हम आते हैं तो इतने सुंदर सुंदर फूलों को देखकर बस मन एकदम ललचा उठता है कि सारे पौधे लेके जाए। जैसे यहाँ पर बटरफ्लाई जिसे पेंजी को देख सकते हैं आप, इतने सुंदर कलर का कॉम्बिनेशन होता है ये, इसीलिए तो इस पौधे को हम बटरफ्लाई कहते हैं कि जैसे लगता है कि तितली हमारे पौधे के ऊपर बैठा हो। और ये पौधे, अगर ये फूल आपके गार्डन में खिल रहा है तो सोचिए आपका गार्डन कितना सुंदर लगेगा।
पेंजी जो प्लांट होता है, ज़्यादा हाइट का नहीं होता है, ये फैलता रहता है। इसके लिए तो पाँच इंच का गमला बहुत परफेक्ट होता है। प्लास्टिक के छोटे छोटे गमले में आप ढेरों सारे कलरों को ऐड करके लगा सकते हैं एक एक गमले में एक एक पौधा। उससे क्या होता है, पौधे जब हम घर में लगाते तो थोड़े से फैल जाते हैं। अभी नर्सरी का जो ये पॉली बैग होता है, ये तो छोटे छोटे होते हैं, इसलिए पाँच से छः और सात इंच का गमला एकदम परफेक्ट होता है। अगर आपके पास जगह कम है तो आप पाँच इंच के गमले में लगा सकते हैं और जगह बड़ी है तो छः से सात इंच के गमले का यूज़ आप आराम से कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए कलर कितना सुंदर है और लग रहा है कि ढेरों सारे बटरफ्लाई ऐसे ही बैठा हुआ है। तो ये जो पौधा है सिर्फ पंद्रह रुपए का है, एकदम हेल्दी, एक भी पत्ती या पीली नहीं है, कलियों से भरा हुआ है और सबसे अच्छी बात इसमें फूल खिले हुए हैं, जिससे हमें ख़रीदने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी। पेंजी जो है दिन भर की धूप बहुत अच्छा पसंद करता है, पानी एक बार दीजिए, खाद बहुत ही कम। गुच्छों में फूल देने वाला हमारा बरबीना बहुत ही कमाल का पौधा है। पौधा इसका छोटा सा होता है, फूल भी इसके छोटे छोटे से होते हैं, पत्तियाँ पतली पतली छोटी छोटी बहुत ही खूबसूरत होती है। तो देखिए यहाँ पर बरबीना कितना हेल्दी है और कलर इतने सारे हैं, सिंगल कलर डबल कलर के भी इनके फूल होते हैं, काफ़ी सुंदर लगता है। बरबीना भी सिर्फ पंद्रह रुपये में हमें यहाँ पर मिल रहा है, वो भी हेल्दी पौधा। सबसे अच्छी बात यह है, कभी-कभी ऐसा होता है हम किसी नर्सरी में जाते हैं और वहाँ पर हेल्दी पौधे नहीं होते, दो से तीन ही पौधे होते हैं, वो भी पत्तियाँ बहुत ही पीली पीली सी होती है और कलियाँ भरी हुई नहीं होती है। लेकिन यहाँ पर पलक नर्सरी में देखिए कितना हेल्दी पौधा है और रंगों की भतेर है, मतलब हम अपनी मर्जी से ढेरों पौधे खरीद सकते हैं। ऐसे ही हमारा ये डॉग्स फ्लावर है। देखिए डॉग्स फ्लावर में कलियाँ मतलब इतनी सुंदर तरीके से खिला हुआ है और फूल भी कम खिले हुए हैं, तो ये पौधे ले जाना हमारे लिए सबसे अच्छा रहता है। देखिए एक फूल खिला हुआ है तो कलर की पहचान हो गई और कलियाँ अभी बनी हुई है, तो मतलब ये हमारे घर जाके पाँच से छः दिन में ये पूरी तरीके से फूल खिल जाएगा। और जो डॉग्स फ्लावर है, इनके फूल कम से कम पंद्रह से बीस दिन तक ऐसे ही खिले रहते हैं। एक बार कली आने के बाद इनके फूल जल्दी से ख़राब नहीं होते हैं, बहुत दिनों तक खिले रहते हैं अगर मॉर्निंग की सनलाइट में इसे रखें सिर्फ तो। डॉग्स फ्लावर भी पाँच से छः इंच के गमले में आराम से लग जाता है। सबसे अच्छी बातें हैं कि देखिए ये पौधा, इनकी पत्तियाँ काफ़ी खूबसूरत होती है, इसलिए मुझे ये पौधा बहुत पसंद है। ये देखिए अगर आप नर्सरी जा रहे हैं तो सिरीनियम को ज़रूर परचेज़ कीजिए। चालीस रुपये का एक पौधा है, लेकिन इसमें कलियाँ आना शुरू हो गया है। छोटा पौधा है, बहुत अच्छा है क्योंकि इनके फूल काफ़ी लॉन्ग टाइम तक चलते हैं मतलब दो से ढाई महीने तक इनके फूल ऐसे ही हमारे गमले में खिले रहते हैं। जल्दी से इनके फूल ख़राब नहीं होते हैं, लेकिन एक कंडीशन में जब इनके फूल खिल जाए तो हमें इनको शेड में रखना होता है। वैसे आप इसे मॉर्निंग की सनलाइट में रख सकते हैं, मॉर्निंग की आधा घंटे की सनलाइट इनके लिए बहुत ज़रूरी होती है। और जैसे ये पौधा अभी छोटा आपको नज़र आ रहा है तो इसे ले जाके अगर आप छः से सात इंच के गमले में खाद डाल के लगा देंगे तो देखिए यहाँ पर कलियाँ आप देख सकते हैं बनना शुरू हो गया। तो ये बहुत जल्दी बन जाएँगे और जनवरी तक ये फूल बहुत आराम से इनके खिल जाएँगे और दिखने में भी ये बहुत प्यारे लगते हैं। तो एक बार इस पौधे को ज़रूर ख़रीदें। कैलेंडुला में भी बहुत सुंदर सुंदर कलर है, इनकी पत्तियाँ काफ़ी बड़ी बड़ी चौड़ी चौड़ी सी होती है, लेकिन इनकी हाइट ज़्यादा नहीं होती है। तो छः इंच का गमला इनके लिए एकदम परफेक्ट होता है। और यहाँ पर बहुत सुंदर सुंदर कलर है, मुझे ढेरों सारे कलर नज़र आ रहे हैं। यहाँ पर कैलेंडुला का कोई भी पौधा आप ले सकते हैं सिर्फ पंद्रह रुपये में। सबसे अच्छी बात है कि पंद्रह रुपये में लेने की बात है, इस पौधे से हम ढेरों फूल पूरा जून तक ले सकते हैं। बहुत आराम से ये पौधा हमें जून तक फ्लावरिंग करती रहती है, ढेरों वो भी। तो देख सकते हैं आप सामने कितना हेल्दी पौधा है, मैं आपको नज़दीक से दिखा देती हूँ। बहुत लोगों के गार्डन में धूप ज़्यादा नहीं आती है, लेकिन वो सोचते हैं कि बिना धूप के खिलने वाले भी कुछ पौधे हमें winter में मिल जाए। तो बहुत सारे पौधे होते हैं, उनके ऊपर मैंने वीडियो भी बना रखा है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा। उनमें से हमारा ये बिगोनिया है। बिगोनिया में भी बहुत सुंदर सुंदर कलर होते हैं। ये पौधा हमें तीस रुपये का एक मिल रहा है। सबसे अच्छी बात है कि छोटा भी है और इसमें कलर भी हमें पहचान हो रही है, तो कोई सा भी कलर हम ले सकते हैं। सारे पौधे काफ़ी हेल्दी है। बिगोनिया के जो पत्तियाँ होती है वो भी बहुत ही सुंदर कलरफुल होते हैं। winter के कुछ परमानेंट पौधे होते हैं जिन्हें हमें winter में ही लेना होता है और वो पूरे साल भर हमारे गार्डन में फूल देता है। उनमें से हमारा ये डेंथस है। डेंथस के इतने सुंदर कलर होते हैं ना, देख सकते हैं आप, एक ही पौधे एक ही फूल में कितने सुंदर कलर है। तो जब भी आप नर्सरी जा रहे हैं तो पंद्रह रुपये में इससे परमानेंट पौधे को ज़रूर परचेज़ करें। ये है हमारा चाइनीज़ बल्सम इम्पेशन की देसी वैरायटी होती है। देखिए देसी वैरायटी है, छोटे-छोटे इनके पौधे हैं, अभी एक-एक फूल तो खिल ही चुका है, कलर का पहचान हो जा रहा है और परमानेंट पौधा है। तो पंद्रह रुपये में अगर आपको एक परमानेंट पौधा मिल रहा है जो पूरे साल हमें फूल देगा, तो इस पौधे को लाना बिल्कुल भी मिस मत होइएगा, इसे ज़रूर लाइएगा।
ये जेरेनियम की हाइब्रिड वैरायटी है। अभी छोटे छोटे पौधे इन्होंने लगा रखा है, लेकिन बड़े पौधे भी है जो ये साठ रुपए की बोल रही है भाभी। लेकिन ये जो है, ये ट्वेंटी रुपीज़ में हमें दे देंगे, लेकिन इसमें अभी कलियाँ नहीं है। छोटी छोटी पौधे इन्होंने लगा रखा है। इसे ले जाने के बाद घर में आपको खुद ही बड़ा करना पड़ेगा। धीरे धीरे ये बड़ा होके फरवरी में ये फूल देना शुरू भी कर देगा। तो नर्सरी जब भी आप जाए, इन पौधों को ज़रूर ख़रीदें। ये जो पौधा है, इसे मिस बिल्कुल भी मत कीजिएगा। मुझे बहुत ही प्यारे लगे इसके फूल। सबसे अच्छा इनके जो पौधे हैं, कितने हेल्दी है, इतने भूसी है। देखिए, जैसे लग रहा है कि पॉलीथीन से अभी बाहर निकल आएगा। इनको गमले की बस ज़रूरत है। सबसे अच्छा है इनके, देखिए छोटे छोटे फूल इतने प्यारे लग रहे हैं और जितनी भी है यहाँ पर पौधे सारे हेल्दी है और सब में फूल आ गया। ये देख के हमें बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो नर्सरी आप अगर जा रहे हैं नए साल में, नए साल में बहुत ज़्यादा इंजॉय करते हैं, हर कोई अपनी खुशी अलग तरीके से ज़ाहिर करते तो कुछ पेड़ पौधे लेके भी आप खुशी को ज़ाहिर कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही है। वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। चैनल में पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you so much.